Hello dosto, देखिए आज हम लोग बात करेंगे Horticulture का प्रीवियस ईयर का पेपर यानी कि 2021 का कैसा पेपर आया था उसके बारे में बात करेंगे और जो उनके सही आंसर होंगे उनके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। ठीक है, आ, जैसे आपका पेपर का जो आपका टाइटल होता है वह होता है production of production and technology of aromatic and medicinal plant. ठीक है, तो उसी प्रकार से देखिए जो आपका पहला क्वेश्चन है वह क्या है कि भारत के किस राज्य में जीरा का उत्पादन सर्वाधिक है। भारत के किस राज्य में जीरा का उत्पादन सर्वाधिक है, यानी कि highest production of cumin in which state of India, in which state of India. तो जो आपका इंडिया जीरा का जो उत्पादक उत्पादन सर्वाधिक होता है किस राज्य में होता है? ऑप्शन है आपका केरल, उत्तर प्रदेश, राजस्थान या फिर महाराष्ट्र। तो इसमें जो आपका सही ऑप्शन है वह है आपका राजस्थान। क्या है? वह है आपका राजस्थान। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि विश्व का सर्वाधिक हल्दी उत्पादक देश है। विश्व का सर्वाधिक हल्दी उत्पादक देश है कौन सा है? भारत है। कौन सा है? भारत। यानी कि भारत में सबसे अधिक हल्दी का उत्पादन किया जाता है। किसका उत्पादन किया जाता है? हल्दी का उत्पादन किया जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि धनिया किस कुल की फसल है? धनिया जो है वह आपकी एपिएसी कुल की फसल होती है। किसकी होती है? एपिएसी कुल की फसल होती है। ठीक है, अब देखिए अगला क्वेश्चन है कि खस का उत्पत्ति स्थान क्या होता है? खस का उत्पत्ति स्थान क्या होता है? जिसका साइंटिफिक नेम, खस का साइंटिफिक नेम होता है विटेवेरिया जिजेनॉइड्स। क्या होता है? खस का साइंटिफिक नेम होता है विटेवेरिया जिजेनॉइड्स होता है। ठीक है, तो जो खस का उत्पत्ति स्थान है वह है आपका क्या? वह है आपका भारत, यानी कि इंडिया खस का उत्पत्ति स्थान माना जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है डायोस्कोरिया का उपयोगी भाग है। डायोस्कोरिया जिसका साइंटिफिक नेम होता है डायोस्कोरिया, डायोस्कोरिया एलाटा। ठीक है, डायोस्कोरिया एस्कोलाटा, कई इनके नाम हैं। ठीक है, तो इनका जो है डायोस्कोरिया का उपयोगी भाग होता है, डायोस्कोरिया का जो उपयोगी भाग होता है वह होता है आपका कंद। क्या होता है? कंद होता है। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि सुगंधा किस किस फसल की उन्नत किस्म है? सुगंधा किस फसल की उन्नत किस्म है? तो जो आपकी सुगंधा होती है वह जो है आपकी किसकी? खस की, खस की उन्नत किस्म है। क्या है? खस की उन्नत किस्म है। ठीक है, इसके अलावा आपकी जो है वृद्धि, केसरी और धारणी और खस पंद्रह, यह भी आपकी खस की उन्नत किस्म मानी जाती हैं। तो साथ साथ इनको भी याद कर लेना। ठीक है, उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि किस रोपण को कल्प, किस रोपण फसल को कल्प वृक्ष कहा जाता है, यानी कि which plantation crop is called Kalpa Vriksha. किस रोपड़ फसल को कल्प वृक्ष कहा जाता है। तो आपका नारियल जो होता है उसे हम कल्प वृक्ष के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? उसे हम कल्प वृक्ष के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है कि काजू के गूदेदार भाग से बनती है, काजू काजू के गूदेदार भाग से बनती है आपकी फैनी। क्या बनती है? फैनी बनती है। ये जो आपका राइट आंसर है फैनी। फैनी एक प्रकार की शराब होती है, एक प्रकार का अल्कोहल होता है, तो वही जो है आपका आपकी बनती है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है कि भारत में सर्वाधिक चाय पैदा करने वाला राज्य कौन सा है? तो भारत में सर्वाधिक चाय, आप सभी को पता होगा कि असम में सर्वाधिक चाय पैदा होती है। कहाँ पर? असम में सर्वाधिक चाय पैदा होती है। अब चाय कहाँ पर पैदा होती है? जहाँ पर पहाड़ी इलाके होते हैं। क्या होता है? जहाँ पर पहाड़ी इलाके होते हैं वहाँ पर, वहाँ पर जो है चाय अधिक पैदा होती है। तो असम में सबसे अधिक चाय उत्पादन किया जाता है, ठीक है। उसके बाद प्रियंका किस फसल की मुख्य किस्म है? जो आपकी प्रियंका है वह किस फसल की मुख्य किस्म है? तो वह है आपकी काजू की। किसकी है? काजू की जो मुख्य किस्म है वह कौन सी है? प्रियंका। उसके अलावा अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है आपका आ, मसाले की रानी है। मसाले की रानी किसे कहा जाता है? तो मसाले की रानी छोटी इलायची को कहा जाता है, ठीक है। और मसाले की, मसाले का राजा बड़ी इलायची को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? बड़ी इलायची को कहा जाता है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है, बड़ी इलायची को नहीं सॉरी काली मिर्च को कहा जाता है किंग किंग ऑफ स्पाइसेस, ठीक है। काली मिर्च को कहा जाता है किंग ऑफ स्पाइसेस। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है कि उत्तर प्रदेश में हल्दी की खेती सबसे अधिक होती है। हल्दी की खेती उत्तर प्रदेश में कहाँ पर होती है? सबसे अधिक जौनपुर में होती है। कहाँ पर होती है? सबसे अधिक हल्दी की खेती उत्तर प्रदेश में जौनपुर में, यानी कि ऑप्शन ए बिल्कुल राइट ऑप्शन है, जौनपुर में होती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि धनिया का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य है। तो धनिया का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य है, ऑप्शन है आपके पास उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश या फिर महाराष्ट्र। तो जो आपका राइट आंसर है वह है आपका ऑप्शन बी राजस्थान। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है कि चाय की, चाय किस कुल से संबंधित है? जो आपकी चाय होती है यानी कि टी, जो कि आपकी एक रोपड़ फसल है। कैसी फसल है? मतलब प्लांटेशन क्रॉप होती है चाय, ठीक है, जिसका उत्पादन अभी हमने किया, जिसका उत्पादन सबसे अधिक कहाँ पर होता है? असम में होता है, ठीक है। तो चाय किस कुल से संबंधित है? चाय जो होती है वह आपकी या तो कैमिलिएसी या फिर थोएसी कुल की होती है। किसकी होती है? कैमिलिएसी या फिर थोएसी कुल की होती है, ठीक है। इसके नीचे दिया गया रोजेसी, यह जो है आपका रोजेसी होता है वह किस कुल के? यह रोज का यानी कि गुलाब का कुल होता है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है कि नारियल की जन्मभूमि है। नारियल की जन्मभूमि है, तो नारियल की जन्मभूमि यानी कि नार, नारियल का ओरिजिन प्लेस क्या है? तो दक्षिण पूर्व एशिया है। क्या है? दक्षिण पूर्व एशिया माना जाता है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि सर्पगंधा का उपयोगी भाग होता है। सर्पगंधा का उपयोगी भाग होता है, सर्पगंधा का उपयोगी भाग होता है रेवोल्फिया सर्पेंटाइना। इसका साइंटिफिक नेम होता है रेवोल्फिया सर्पेंटाइना होता है। तो इसका उपयोगी भाग यानी कि इकोनॉमिक पार्ट या फिर कह सकते हैं यूजफुल पार्ट क्या होता है सर्पेंटाइना में? यूजफुल पार्ट जो होता है वह उसकी जड़ होती है। क्या होता है? जड़ का उपयोग किया जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि उच्च रक्तचाप हेतु मुख्य औषधीय पौधा है, major medicinal plant for high blood pressure is, तो कौन सा है? वह आपका सर्पगंधा ही होता है। कौन सा होता है? सर्पगंधा ही होता है, यानी कि option C is the right answer, sarpagandha. उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि तुलसी की प्रति हेक्टेयर बीज दर है, क्या है? तुलसी की प्रति हेक्टेयर बीज दर है कितनी है? तो तुलसी की प्रति हेक्टेयर बीज दर जो आपकी मानी जाती है वह कितनी होती है? लगभग आपकी जो बीज दर होती है वह लगभग आपकी आ, एक किलोग्राम होती है। कितनी होती है? एक किलोग्राम होती है एक हेक्टेयर के लिए, ठीक है। अब इसकी बुवाई करने के लिए हम आपको थोड़ा सा बता दें, इसकी बुवाई करने के लिए बिकॉज इसके जो सीड होते हैं बहुत ही छोटे-छोटे होते हैं, बहुत ही फाइन सीड होते हैं, तो इसकी बुवाई करने के लिए इसमें हम क्या करते हैं, इसमें दस गुना, दस गुना हम बालू यानी कि सैंड मिला देते हैं। क्या मिला देते हैं? हम सैंड मिला देते हैं, ठीक है। जब हम सैंड मिला देते हैं तो उसके बाद अच्छे से उसको हम मिक्स करने के बाद फिर हम उसको, अ, मुट्ठी में लेकर के फिर हम उसकी ब्रॉडकास्टिंग करते हैं, तो वह एक तरीके से प्रॉपर रूप में हो जाती है। तुलसी की बुवाई करने के लिए हम बात कर रहे हैं, ओसिमम जिसे हम बोलते हैं इंग्लिश में ओसिमम, यह जो है इसकी ओसिमम स्पीसीज, इसकी कई स्पीसीजें होती हैं, ठीक है। तो उनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे, जो भी आपका पोर्शन रह चुका है उसके बारे में भी बात करेंगे, लेकिन पहले पेपर सॉल्व करते हैं, उसके बाद समझते हैं कि पेपर का क्रम क्या आता है, पेपर का पैटर्न कैसा आता है, कैसे क्वेश्चन बनाए जाते हैं, उस, उस चीज़ को पहले समझ लेते हैं, उसके बाद हम थोड़ा पेपर को, अ, सिलेबस को देखेंगे, ठीक है। आ, तो तुलसी की जो प्रति हेक्टेयर बीज दर है वह है आपकी एक किलोग्राम। अगला क्वेश्चन आता है कि कॉफ़ी का व्यावसायिक प्रसारण होता है, कॉफ़ी का व्यावसायिक प्रसारण किसके द्वारा होता है? बीज के द्वारा होता है, यानी कि कॉमर्शियल प्रोपगेशन जो है, commercial propagation method of coffee is the seed. कौन होता है? सीड होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है काजू का सबसे बड़ा निर्यातक देश यानी कि एक्सपोर्टर, काजू सबसे ज़्यादा कौन से देश से एक्सपोर्ट किए जाते हैं? तो भारत से सबसे ज़्यादा काजू एक्सपोर्ट किए जाते हैं, ठीक है। यानी कि सबसे बड़ा जो निर्यातक देश है काजू का वह कौन सा है? वह है आपका कौन है? भारत है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन जो आता है वह है आपका कि गोमती और शिवालिक किस फसल की उन्नतशील किस्म है? गोमती और शिवालिक किस फसल की उन्नतशील किस्म है? तो देखिए ओसिमम, तुलसी, कॉफी, चाय, इनकी जो है आपकी शिवालिक और गोमती ये उन्नत किस्म नहीं है। लेकिन जो आपका मेंथा होता है, मेंथा यानी कि मेंथा को हम हिंदी में कहते हैं पुदीना, क्या कह देते हैं? पुदीना कहते हैं। मेंथा आर्वेंसिस इसका साइंटिफिक नेम होता है, या इसके कई नाम होते हैं, जैसे मेंथा स्पिकाटा होता है, मेंथा आर्वेंसिस होता है, ठीक है।
तो इनकी जो, इसकी जो वैरायटी है कौन है? गोमती और शिवालिक। इसके अलावा गोमती और शिवालिक के अलावा सक्षम भी इसकी वैरायटी है, काशी भी इसकी वैरायटी है, कालका भी इसकी वैरायटी है और आपकी कुकरेल भी इसकी वैरायटी है और इसके अलावा हिमालय भी इसकी वैरायटी आती है और किरण जो कि आपकी मेंथा की एक बहुत ही अच्छी वैरायटी मानी जाती है, यानी कि पुदीना की बहुत ही अच्छी वैरायटी मानी जाती है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है कि मसालों का देश है, मसालों का देश किसे कहा जाता है? तो मसालों का देश भारत को कहा जाता है, because मसालों का सबसे अधिक उत्पादन हमारे देश भारत में ही होता है, यानी कि अपने इंडिया में ही मसालों का उत्पादन सबसे अधिक होता है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि जीरे का मूल स्थान है, जीरा, जीरे का मूल स्थान पूछा गया है, जीरे का मूल स्थान यानी कि ओरिजिन प्लेस पूछा गया है। तो जीरे का मूल स्थान है आपका वह है मिस्र। क्या है? मिस्र कह लें या फिर हम इसे मेडिटेरियन रीजन भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? मेडिटेरियन रीजन भी कह सकते हैं, ठीक है। तो कभी-कभी मेडिटेरियन रीजन भी लिखा जाता है और कभी-कभी मिस्र भी लिखा जाता है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि काजू किस कुल से संबंधित है? काजू किस कुल से संबंधित है? तो जो आपका काजू होता है वह आपका एनाकार्डिएसी से संबंधित होता है। किससे होता है? एनाकार्डिएसी से संबंधित होता है, ठीक है। इसके अलावा जो आम होता है उसकी भी, उसका भी कुल आपका एनाकार्डिएसी ही होता है, ठीक है। उसका भी कुल आपका एनाकार्डिएसी ही होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि लौंग का उपयोगी भाग होता है, लौंग का उपयोगी भाग होता है, लौंग का उपयोगी भाग सूखी फूल की कली, जो आपकी सूखी फूल होती है यानी कि ड्राई फ्लावर की जो बड होती है, सूखी फूल की कली होती है, वही लौंग का उपयोगी पार्ट होता है, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन जो आपका आता है वह है कि सौंफ में सुगंध का कारण होता है। सौंफ जो होती है यानी कि जिसे हम फनल बोलते हैं इंग्लिश में, जिसे हम फनल बोल देते हैं, तो जो फनल होती है उसका आ, सुगंध का कारण क्या होता है? तो सुगंध का कारण होता है एनिथॉल। क्या होता है? एनिथॉल जो होता है वह आपका सुगंध का कारण होता है, ठीक है। उसके बाद हल्दी किस कुल संबंधित है? हल्दी जो आपकी जिंजीबरेसी, हल्दी और आपका अदरक, हल्दी और आपका अदरक दोनों जिंजीबरेसी कुल से संबंधित होते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि सुगना किस फसल की उन्नत किस्म है? सुगना जो है वह आपकी हल्दी की, हल्दी की उन्नतशील किस्म है। सुगना के अलावा आपकी सुदर्शन, सुरेखा, प्रतिभा, कृष्णा, प्रभा, कांति, सुवर्णा, रोमा, ये सभी आपकी हल्दी किस्म है जिसमें आपकी जो रोमा होती है यह सबसे ज़्यादा पूछी जाती है, तो इसको थोड़ा सा ध्यान दे लेना, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है, इनके वीडियोस जो हम आपको पहले तीन वीडियोस प्रोवाइड करा चुके हैं जिसमें लगभग हम आपको नौ क्रॉप्स के बारे में बता चुके हैं, ठीक है, नौ से दस क्रॉप्स के बारे में बता चुके हैं। यदि वो वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लीज़ एक बार देख लेना। बचा हुआ आपका जितना भी कोर्स है वह हम आपका पेपर से पहले पूरा का पूरा कंप्लीट करा देंगे, नो टेंशन, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बात करते हैं आगे ताड़ी बनाई जाती है, ताड़ी बनाई जाती है, ताड़ी किससे बनाई जाती है, यानी कि जो टॉडी होता है किससे बनाई जाती है, आप सभी को पता होगा नारियल से बनाई जाती है। ताड़ी जो होती है वह नारियल से ही बनाई जाती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है, उत्तर भारत में सौंफ की बुवाई का उत्तम समय होता है, यानी कि best sowing time of fennel in North India is. तो कहाँ पर उत्तर भारत में सौंफ की बुवाई का उत्तम समय होता है? सितंबर अक्टूबर। कब होता है? सितंबर अक्टूबर होता है, ठीक है। तो सितंबर अक्टूबर में हम इसकी बुवाई कर देते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन जो है वह है आपका, वह क्या है अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31, और क्वेश्चन है कि हल्दी में पीला रंग होता है किसके कारण? वसा कारण होता है, या विटामिन के कारण होता है, या प्रोटीन कारण होता है, या कुरकुमिन के कारण होता है। तो हल्दी में जो आपका आ, पीला रंग होता है वह आपका कुरकुमिन के कारण होता है। किसके कारण होता है? कुरकुमिन के कारण होता है। और आपने एक चीज़ सुनी होगी जो कि आपके जनरल स्टोर पर आपको मिल जाती है और ज़्यादातर आप लोगों के सभी के घरों में उसका यूज़ भी किया जाता होगा। आपने नाम सुना होगा कुमकुम, नाम सुना होगा कुमकुम, जो कि आपकी जो आपकी माताएं बहनें होती हैं वह जो है क्या करती हैं, आ, आ, मांग में जो कुमकुम लगाई जाती है वह जो कुमकुम होती है, वह जो कुमकुम होती है वह जो है हल्दी से ही बनाई जाती है। किससे बनाई जाती है? हल्दी में पाए जाने वाले कुरकुमिन से ही बनाई जाती है, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि सुरभि, सुरुचि एवं सुप्रभा किस फसल की किस्म है? सुरभि, सुरुचि, सुरभि, सुरुचि, सुप्रभा आदि किस फसल से संबंधित हैं? तो यह जो है आपकी अदरक से संबंधित है, यानी कि अदरक की किस्में हैं। इनके अलावा आपकी वर्धा, हिमगिरी और आपकी मरान, जोरहट, ये आपकी सभी अदरक की ही किस्में हैं। काहे की किस्में हैं? ये सभी अदरक की ही किस्में होती हैं, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका कि विश्व में सर्वाधिक चाय की खपत वाला देश है, यानी कि highest tea consumer country of the world. पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा टी का कंज्यूम, कंज्यूम करने वाला देश कौन सा होता है या टी की खपत करने वाला देश कौन सा है? तो वह है आपका भारत। यानी कि भारत में सबसे ज़्यादा चाय की खपत होती है, कंज्यूम किया जाता है, चाय सबसे ज़्यादा पी जाती है, ठीक है, किस देश में? भारत में। उसके बाद अगला क्वेश्चन आता है कि रोबस्टा कॉफ़ी की मुख्य किस्म है, major variety of robusta coffee is, कौन सी है? कावेरी। कौन सी है? कावेरी जो है वह आपकी रोबस्टा कॉफ़ी की मुख्य किस्म होती है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि काजू की मुख्य, काजू की फसल का मुख्य कीट है, तो काजू की फसल का मुख्य कीट चाय का मच्छर होता है। कौन होता है? चाय का मच्छर होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका और वह है कि नारियल का व्यावसायिक प्रवर्धन होता है, यानी कि commercial propagation of coconut is बीज, यानी कि सीड होता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि सीटीसी किससे संबंधित है? सीटीसी यानी कि क्रशिंग, टेस्टिंग और आपकी कनिंग इज रिलेटेड टू किससे संबंधित है? चाय से संबंधित है। यानी कि ये सभी क्रियाएं आपकी देखिए क्रशिंग, टेस्टिंग और क्यूरिंग, ये सभी क्रियाएं आपकी किसमें की जाती हैं? ये सभी क्रियाएं आपकी चाय में की जाती हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि वन वर्ड टू लीफ तुड़ाई की अवस्था किस फसल की होती है? तो यह होती है आपकी चाय की। किसकी होती है? चाय की। जैसे ही वन वर्ड लीफ पर, लीफ की वन वर्ड आ जाती है, वैसे ही हम चाय की तुड़ाई कर लेते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि जुताई फसल किससे संबंधित है? जुताई फसल plough crop is related to which crop, कौन सी फसल में जुताई, जुताई होती है? तो जैसे इसका जो है आपका आंसर आप अपने हिसाब से देख लेना, इसमें जो है आपका टिक नहीं लगा हुआ है, लेकिन इसमें जो है आपका हो सकता है, क्या हो सकता है, इसमें जो है आपका अदरक हो सकता है। कौन हो सकता है? अदरक, ठीक है। लेकिन एक बार इसको सर्च कर लेना, ठीक है। मैं ये इसका सही आंसर नहीं पता था इसलिए हमने इसको डिस्कस नहीं किया, ठीक है, बिकॉज जो गलत होता है उसका सही आंसर हम नहीं बताते हैं, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि <clears throat> पॉलिश करना और रंग देना किस फसल से संबंधित है? पॉलिश करना यानी कि polishing and colouring is related to which crop. Polish और क्यूरिंग करना, रंगना, कलरिंग करना किससे संबंधित है? तो हल्दी में। हल्दी में हम पॉलिश भी करते हैं और उस पर जो है हम पीला कलर भी चढ़ा देते हैं। कैसा कलर चढ़ा देते हैं? पीला कलर भी हम उस पर चढ़ा देते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि अदरक के एक हेक्टेयर के लिए कितने कुंतल बीज की आवश्यकता है? अदरक के एक हेक्टेयर के लिए कितने कुंतल बीज की आवश्यकता होती है? तो अदरक के एक हेक्टेयर के लिए बीज की यदि हम बात करें तो 20 से 25 कुंतल की आवश्यकता होती है। सौंफ की फसल की कटाई का समय होता है, तो सौंफ की फसल की कटाई का समय सुबह सुबह हम सौंफ की फसल की कटाई कर लेते हैं। धनिया का सबसे हानिकारक रोग है वह है आपका उकठा। कौन सा रोग है? उकठा। राजेंद्र स्वाति किस फसल की किस्म है? राजेंद्र और आपकी स्वाति किस फसल की किस्में हैं? तो राजेंद्र और स्वाति जो है आपकी धनिया की किस्में हैं। कौन सी? आपकी जो है धनिया की किस्में हैं। कौन सी? राजेंद्र और स्वाति। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि दालचीनी के किस भाग का उपयोग होता है? तो दालचीनी के यानी कि which part used of cinnamomum, जो सिनामोम होता है उसका कौन सा भाग यूज किया जाता है? तो उसका बार्क कह लें या छाल कह लें या छिलका कह लें, बात एक ही है, उसका छिलका यूज किया जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कोंकण तेज किस्म है, कोंकण तेज आपकी सिनामोम या फिर दालचीनी की किस्म है। विश्व में भारत की हल, भारत का हल्दी उत्पादन है, तो विश्व में भारत का हल्दी उत्पादन है छिहत्तर प्रतिशत। कितना है? छिहत्तर प्रतिशत है। गोल्ड ऑफ स्लीप सामान्य नाम है किसका? <coughs> अफीम का, सॉरी अफीम का सामान्य नाम है गोल्ड ऑफ स्लीप। अफीम को हम लोग ग्रीन गोल्ड भी कह देते हैं। क्या कह देते हैं? ग्रीन गोल्ड भी कह देते हैं, यानी कि हरा सोना किसे कहा जाता है? अफीम को ही कहा जाता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि आई I H R यानी कि Indian Institute of Horticulture Research स्थित है कहाँ पर? हेसारघट्टा, बंगलौर या फिर तमिलनाडु, कर्नाटक। तो ये जो है आपका कहाँ पर? कर्नाटक, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है आपका राष्ट्रीय शोध बीज मसाला केंद्र, राष्ट्रीय शोध बीज मसाला केंद्र स्थित है कहाँ पर? तो राष्ट्रीय शोध बीज मसाला केंद्र जो स्थित है वह है आपका राजस्थान में। कहाँ पर? वह है आपका राजस्थान। कहाँ है? वह है आपका राजस्थान में। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, हेलियोट्रॉपिक पौधा किस फसल से संबंधित होता है? हेलियोट्रॉपिक पौधा किस फसल से संबंधित है? वह है आपका चाय से। किससे है? वह है आपका चाय से, यानी कि option B is the right answer, चाय, ठीक है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन जो है वह है आपका बेंगल बेंगुरला वन किस्म है। बेंगुरला वन किस्म है किसकी किस्म है? काजू की। किसकी किस्म है? काजू की किस्म है। उसके बाद अगला क्वेश्चन जो है वह है आपका कैल्सीफ्यूग, कैल्सीफ्यूग फसल संबंधित है किससे? काजू से, चाय से, कॉफी से या कोई नहीं? तो इसका राइट ऑप्शन होगा वह है चाय। उसके बाद स्कीफिंग अपनाते हैं, स्कीफिंग अपनाते हैं किसमें? चाय में अपनाते हैं। किसमें अपनाते हैं? चाय में। उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि केंट उत्परिवर्तन किस्म किससे संबंधित है? तो केंट उत्परिवर्तन किस्म किससे संबंधित है? मेंथा से संबंधित है। किससे संबंधित है? सॉरी, कॉफी से संबंधित है। किससे? कॉफी से संबंधित है, ठीक है। तो इस पेपर में आपके जो है क्वेश्चन टोटल पचपन क्वेश्चन ही दिए गए हैं। तो ये जो आपके पचपन क्वेश्चन थे इतने ही हमें प्रोवाइड किए गए थे, इतने ही हमने आपको बता दिए। यदि आपके पास इसके पांच क्वेश्चन बचे हुए यदि हैं तो वो क्वेश्चन हमें आप अपने अपने टेलीग्राम चैनल पर जिसका जिसका नाम है study with talented boy, वहाँ पर आ, हमें भेज देना, उसका भी हम आपको आंसर सही करके दे देंगे, ठीक है। तो ये था हमारा आज का पेपर का पूरा का पूरा सॉल्यूशन। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर अवश्य करें। आपसे आगे मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।